Hello everyone, my name is Gaurav और जैसे कि आप सबको बताया है, हम यहाँ पर 11th क्लास के टेक्स्ट बुक को देख रहे हैं और आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करें तो आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम linear inequalities के बारे में समझने वाले हैं। जो चैप्टर नंबर हमारा सिक्स है वो हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं और लीनियर इक्वलिटी क्या होती है वो हम देखेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज को देखेंगे, इसके टाइप्स को देखने वाले हैं, प्लस इसके साथ साथ इससे रिलेटेड जो इक्वेशंस बनती है उसे कैसे सॉल्व किया जा सकता है, ये सारा कुछ हम यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर देखेंगे। क्लियर? अब देखिए यहाँ पर इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यहाँ पर देखिए इस लीनियर वर्ड को क्लियर कराना चाहूंगा। देखिए कि लीनियर वर्ड हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हम यहाँ पे बात करें तो Class 10 से पढ़ते हैं। यस, Class 10 के अंदर मैं बात करूँ तो आपने लीनियर इक्वेशन का नाम सुना होगा और लीनियर इक्वेशन किसे बोलते हैं यहाँ पर? यस, ऐसी इक्वेशन जिसकी पावर आपके पास क्या हो, मतलब यहाँ पर बात करें पावर जो हाईएस्ट पावर जो होती है वो आपके पास क्या हो, वन हो, देन आप उसे बोलते हैं लीनियर इक्वेशन। अब ये ये लीनियर जो इक्वेशन है वो वन वेरिएबल की भी हो सकती है, टू वेरिएबल की भी हो सकती है, थ्री वेरिएबल की भी हो सकती है। क्लियर? ये सारी की सारी क्या कहलाती है, लीनियर इक्वेशन कहलाती है, जिसकी भी हाईएस्ट पावर, हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए आपके पास, वन होनी चाहिए, देन आपके पास लीनियर इक्वेशन कहलाएगी। अच्छा, यहाँ पे बात करें देखिए लीनियर के बारे में, तो जो लीनियर इक्वेशन हमें शो करती है उसे ही हम लीनियर बोलते हैं, मतलब उससे बनने वाली जो लाइन होती है उसे लीनियर बोलते हैं। देन मैं बात करूं यहाँ पर लीनियर इक्वेशन के बारे में, एग्जाम्पल के तौर पे दूं यहाँ पर, तो यहाँ पे लिखते हैं a x is equal to आपके पास a x plus b, yes, a x plus b is equal to zero, ये आपके पास क्या है, जनरल फॉर्मेट है किसकी, वन वेरिएबल लीनियर इक्वेशन की। देन मैं बात करूं यहां पर सेकंड चीज, यहां पर देखिए यहां पर a x plus b y plus c is equal to zero, ये आपके पास क्या है, टू वेरिएबल लीनियर इक्वेशन है। क्लियर? तो ये दोनों क्या है आपके पास, बात करें यहां पर लीनियर इक्वेशन के छोटे से एग्जाम्पल है। यस, ये जनरल फॉर्मेट है जो कि हमें क्या बताता है, लीनियर इक्वेशन को बताता है। अब देखिए इस चैप्टर्स के अंदर हम बात करें तो इस चैप्टर्स के अंदर हम लीनियर इक्वेशन को नहीं देखने वाले हैं। यस, यहां पर लीनियर इक्वेशन को नहीं देखने वाले, बल्कि यहां पर इस चैप्टर के अंदर हम मैं बात करूं यहां पर तो इस वाले चैप्टर के अंदर हम linear inequalities को देखने वाले हैं कि inequalities क्या होती है। यस, इक्वल तो ध्यान है यहाँ पर। यस, यहाँ पर हमने अभी तक मैं बात करूं यहाँ पर तो अभी तक हमने इक्वलिटी को देखा यहाँ पर। जस्ट लाइक मैं यहाँ पे बोलता हूं यहाँ पर कि जो a x plus b y plus c is equal to zero है, तो ये साइन किस चीज का है, ये साइन है आपके पास किसका, यहाँ पर इक्वलिटी का। यस, ये आपके पास क्या है, इक्वल का साइन है यहाँ पर। यस, ये आपका साइन किसका है, इक्वल का साइन है। बट इस चैप्टर्स के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं, inequalities पढ़ने वाले हैं कि inequalities क्या होती है। यस, और inequalities कहाँ पे काम आती है, क्यों जरूरी है समझना यहाँ पर, इससे रिलेटेड और भी चीजें क्या है, ये सारी चीजें हम यहाँ पर देखेंगे। क्लियर? तो देखिए यहाँ पे मैं बात करूं inequalities के बारे में, तो inequalities क्या होती है, तो inequalities के बारे में आप बहुत अच्छे ढंग से जानते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपसे कुछ क्वेश्चन पूछता हूँ, क्लियर, जनरली आप यहाँ पर देखिएगा, आपसे छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूँ यहाँ पर, क्या यहाँ पर थ्री और फाइव में से कौन बड़ा है? बेसिकली पूछा मैंने थ्री और फाइव में से कौन बड़ा है, तो आप बोलेंगे बेसिकली फाइव ग्रेटर देन है।
देन मैंने आपसे एक और क्वेश्चन पूछा यहाँ पर सेवन और नाइन, यहाँ पर सेवन और यहाँ पर बात करें यहाँ पर फोर में से कौन ग्रेटर देन है, तो आप बोलेंगे yes sir seven greater than है, यस। और मैंने आपसे एक और क्वेश्चन पूछा यहाँ पर कि यहाँ पर सेवन और सेवन में से कौन ग्रेटर देन है, तो आप बोलेंगे नहीं सर कोई भी ग्रेटर देन नहीं है, यहाँ पर सिंपल से क्या है, इक्वल का साइन है। क्लियर। तो ये जो सिंबल्स थे, ये जो सिंबल्स थे, ये सिंबल्स आपके पास क्या दिखाते हैं यहाँ पर, greater than, less than, then बात करें ये जो सिंबल है वो क्या दिखाता है यहाँ पर, इक्वल का साइन दिखाता है यहाँ पर। तो बेसिकली बात करें ये जो लेस देन ग्रेटर देन जो साइन है, यदि ये जो साइन, यदि मैं बात करूं इस चीज, ये जो प्रॉपर्टी है, ये जो प्रॉपर्टी यदि हम किसी इक्वेशन के अंदर अप्लाई कर दें, क्या करें यहाँ पर, किसी इक्वेशन के अंदर मैं क्या करूं यहाँ पर अप्लाई कर देता हूं, तो वो कन्वर्ट हो जाते हैं किसके अंदर, inequalities के अंदर। यस, किसके अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं, inequalities के अंदर। आप इक्वेशन के अंदर अप्लाई कर दो, यहाँ पर इक्वेशन का अप्लाई करते ही आपके पास क्या हो जाता है, inequalities के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। क्लियर। जस्ट लाइक मैं बात करूं यहां पर एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं आपको inequalities का। देखिए यहां पर मैं बात करूं तो अभी तक हमारे पास क्या चल रहा था, यहां पर a x plus b y is equal to zero चल रहा था। क्लियर। ये आपके पास क्या है, एक लीनियर इक्वेशन है सिंपल सी। और यहां पे ये जो साइन दिख रहा है आपके पास, ये साइन किसका है यहां पर, ये इक्वल टू का साइन है। यस, ये किसका है, इक्वल टू का साइन है यहां पर। क्लियर। लेकिन यदि मैं इस साइन को हटा दूं और इस साइन की जगह मैं यहां पे ये लगा दूं, क्लियर, यहां पे क्या लगा दूं, ये लगा दूं, तो ये जो साइन यहां पे जो वर्क करेगा ये किसका वर्क करने वाला है, ये inequalities का वर्क करने वाला है। क्लियर, समझ में आ गया यहां पर कि inequalities क्या होती है। बेसिकली बात करें आपके पास कोई भी लीनियर इक्वेशन हो, यस लीनियर इक्वेशन की मैं बात नहीं कर रहा, कोई भी इक्वेशन हो आपके पास यहां पर, उस इक्वेशन के अंदर आप इक्वल टू का साइन हटा के ये वाले जो साइन है वो लगा देते हैं, तो ये आपके पास क्या कहलाती है, ये जो बनने वाला जो फॉर्मेट बनता है उसे बोलते हैं inequalities. अब इसके कहने का मतलब क्या है जरा यहां पर समझे। यहां पर देखिए इसका कहने का मतलब यह है कि यहां पर आपको जो भी वैल्यू मिलेगी, यस यहां पर आपको जो भी वैल्यू मिलने वाली है, यस मान लेते हैं यहां पर वैल्यू मिल गई मेरे को, यहां पर पी वैल्यू मिल गई है। क्लियर, यहां से क्या मिल गई, पी वैल्यू मिल गई है। ये पी आपके पास ऑलवेज एंड ऑलवेज क्या होगा यहां पर, ग्रेटर देन जीरो होने वाला है। ये पी आपके पास क्या है, ऑलवेज एंड ऑलवेज क्या होने वाला है, ग्रेटर देन जीरो होने वाला है। लेकिन यदि मैं इसी से पहले उस पर वाले की बात करता यहां पर, तो इसका मतलब क्या है, यदि यहां पर, यदि यहां पर मैं बात करूं यहां पर, तो आपके पास क्या है, इसको मैं यदि p मान लेता हूं तो p इक्वल टू क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है एक पर्टिकुलर वैल्यू के ऊपर, ये आप बताते हैं। क्लियर, यहां पर x की एक ऐसी वैल्यू आएगी जो इसको क्या करेगी, सेटिस्फाई करेगी। लेकिन यहां पे आप ट्राई करेंगे तो यहां पे क्या होगा, x की ऐसी बहुत सारी वैल्यू आएगी जहां पे ये पूरी की पूरी जो इक्वेशन है वो क्या हो जाएगी आपके पास, ग्रेटर देन जीरो हो जाएगी। क्लियर, तो ये जो सिंबल है वो inequalities हमें यहां पर समझाता है।
क्लियर? यस, अब देखिए यहाँ पे बात करें inequalities के अंदर हम कौन कौन से सिंबल्स देखते हैं, तो देखिए आप पहले देखते हैं यहाँ पर greater than, then less than, then आपके पास बात करें यहाँ पर greater than equal to, then less than equal to, yes, और देखते हैं यहाँ पर बात करें less than equal to. Clear? ये जितने भी साइन है यहाँ पर, यस, ये जितने भी साइन है यहाँ पर, ये सारे के सारे क्या है यहाँ पर बात करें inequalities के साइन है। क्लियर? यस, अब देखिए यहाँ पर मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। जस्ट लाइक मैं बात कर लेता हूँ, यहाँ पर मेरी एक क्लासरूम है, यस, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ क्लासरूम है। क्लियर? क्लासरूम के अंदर आपके पास यहाँ पर 50 स्टूडेंट्स है। क्लियर? 50 स्टूडेंट्स है आपके पास यहाँ पर क्लासरूम है। अब 50 स्टूडेंट्स के जो मार्किंग है, नंबर जो आते हैं यहाँ पर, वो सबके तो सेम होते नहीं है। क्लियर? मैंने एक मैथ का टेस्ट लिया यहाँ पर, मैथ का टेस्ट के अंदर मैंने यहाँ पर 10 ऑफ नंबर कुछ दिए। क्लियर? अब मैं यहाँ पे बोलता हूँ वो बच्चे खड़े हो जाइए यहाँ पर, या फिर वो स्टूडेंट यहाँ पर खड़े हो जाइए जिनके नंबर, यस गौर से सुनिएगा, जिनके नंबर 5 या 5 या 5 से ग्रेटर देन हो, 5 या 5 से क्या हो, ग्रेटर देन हो, वो स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या हो जाए, खड़े हो जाए। तो मान लीजिए यहाँ पर 50 स्टूडेंट्स हैं, इन 50 स्टूडेंट्स में से मैं मान लेता हूं कि आपके पास 36 स्टूडेंट्स ऐसे हैं, स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके नंबर एग्जैक्ट 5 है या 5 से क्या हो यहाँ पर ग्रेटर देन है। क्लियर? तो वो यहाँ पर क्या हो गए, 36 स्टूडेंट क्या हो जाएंगे, खड़े हो जाएंगे। तो इस सेंटेंस के अंदर मैंने एक वर्ड बोला है 5 या 5 से क्या हो, ग्रेटर देन हो। 5 या 5 से ग्रेटर देन होना मतलब क्या हो रहा है यहां पर, देखिए यहां पर ये वाली क्वांटिटी लग रही है, आपका जो नंबर है वो या तो ग्रेटर देन है या फिर उसके इक्वल है। देन आपके पास ये वाली जो इक्वलिटीज है आप ये यूज करते हैं। जस्ट लाइक मैं एक और एग्जांपल देता हूं आपको, यहाँ पर मैंने यहाँ पर जो स्टूडेंट्स है यहाँ पर 50 स्टूडेंट्स, मैंने उन स्टूडेंट्स को खड़ा किया यहाँ पर, मैंने बोला ऐसे स्टूडेंट खड़े हो जाइए जिनकी एज, जरा गौर से सुनिएगा यहाँ पर, जिनकी एज यहाँ पर आपके पास यहाँ पर देखिए 18 या 18 से ग्रेटर देन है, यस 18 या 18 से ग्रेटर देन है, वो स्टूडेंट यहाँ पे खड़े हो जाइए। तो मान लीजिए क्लास में दो स्टूडेंट ऐसे ही हैं, दो या तीन स्टूडेंट ऐसे ही है जिनकी एज क्या है 18 या 18 से ग्रेटर देन है, तो वो क्या करेंगे, वो खड़े हो जाएंगे, या तो एग्जैक्ट 18 या 18 से ग्रेटर देन। या फिर देखिए यहां पर देखिए मैं इसी क्लासरूम में चलता हूं और मैं बोलता हूं यहां पर वो स्टूडेंट खड़े हो जाइए जिनके नंबर पांच, फाइव से क्या हो, ग्रेटर देन हो, 5 से ग्रेटर देन हो, इसका मतलब 5 इंक्लूड नहीं है इस बार। यस, इस बार क्या है हमारे पास, वो 5 जो नंबर है वो यहां पे इंक्लूड नहीं है। अब जो वो 5 नंबर इंक्लूड नहीं है तो 5 से आगे कितना हो सकता है, 5.5 वाला हो सकता है, 5.1 वाला हो सकता है, लेकिन एग्जैक्ट जो 5 वाला है वो यहां पर नहीं है। देन आप क्या करते हैं, इस इक्वलिटीज का यूज करते हैं। क्लियर? अब मैं यहां पे बोलता हूं फिर से कि ऐसे स्टूडेंट खड़े हो जाइए जिनके नंबर्स, यस जिनके नंबर मैं बात करूं, जिनके नंबर मैं बात करूं यहां पर, वो आपके पास क्या हो, 2 से लेस देन हो। अब 2 से लेस देन हो यहां पर, मतलब 2 से कम हो यहां पर, तो वो स्टूडेंट खड़े हो जाएंगे जिनके 2 से कम है। सर वो बोलेंगे सर मैं 2 वाला एग्जैक्ट खड़ा हूं क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि मैंने आपको यही बोला 2 से कम होना चाहिए। 2 से कम कितना होता है यहां पे बात करें 1.9 से स्टार्ट होता है। यस, 1.9 से नीचे तक जो भी नंबर्स आ रहे हैं वो सारे क्या है आपके पास 2 से कम है।
क्लियर। तो सब के सब नंबर क्या होंगे, टू से कम नंबर वाले जो भी हैं वो खड़े हो जाएंगे, क्लियर। लेकिन एग्जैक्ट टू वाला जो है यहाँ पे पर्सन वो खड़ा नहीं होगा, तो यहाँ पर कौन सी inequalities लगेगी, ये वाली inequalities लगने वाली है, क्लियर। तो ये सारी चीजें क्या कहलाती है, inequalities को शो करती है, क्लियर। और inequalities को यदि हम यहाँ पर इक्वेशन के अंदर लगा देते हैं तो हमारे पास क्या हो जाती है, यहाँ पर, यहाँ पर इक्वेशन inequalities हो जाती है यहाँ पर। अब उसके अंदर आपके पास लीनियर इक्वेशन के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो हमारे लिए क्या होगी, linear inequalities हो जाएगी, clear. I think I hope so समझ में आ चुका होगा inequalities क्या होती है और किस तरह से डिस्कस की जाती है, क्लियर। अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर टाइप्स ऑफ inequalities को हम डिस्कस करेंगे, प्लस inequalities को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, उनका ग्राफ कैसे बनाया जा सकता है, ये सारी चीजें देखने वाले हैं, क्लियर। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए, टिल then गुड बाय।